Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, myself Akash Surya. तो आज हम इस वीडियो में organic compounds के नेम और उनकी structure के बारे में स्टडी करेंगे। ये वीडियो जो बच्चे इलेवन ट्वेल्थ क्लास में हैं, NEET और JEE exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, इक्वली इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि जब आपके एग्जाम में कभी-कभी नेम से आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे और कभी आपको रिएक्शन में मिल जाएंगे, तो यहाँ से प्रोडक्ट क्या बनने वाला है उससे पहले आपको जो कंपाउंड है उनके नेम और उनके structure के बारे में पता होना ज़रूरी है। तो आपने अगर इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस लेक्चर में हम बेंज़ीन के Derivative की बात करने वाले हैं। देखिए, बेंज़ीन का structure है, बेंज़ीन के structure से डायरेक्टली अगर आपका ये हैलोजन कोई भी एटम कनेक्ट होगा तो उसको बोल देंगे हैलोबेंजीन। अगर ये आपका फ्लोरीन हुआ तो हो जाएगा फ्लोरोबेंजीन, क्लोरीन हुआ तो हो जाएगा क्लोरोबेंजीन, बी आर लगेगा तो हो जाएगा ब्रोमोबेंजीन, अगर आपका आयोडीन लगेगा तो हो जाएगा आयोडोबेंजीन। तो इनको आपको एक साथ ही नोट करना है। अब नेक्स्ट आप देख रहे हैं यहाँ पर बच्चों को कंफ्यूजन क्रिएट होता है, तो इनको भी आपको एक साथ ही नोट करना है। देखिए, जब बेंज़ीन के न्यूक्लियस से डायरेक्टली सी एच थ्री कनेक्ट रहेगा तो उसका नेम हो जाएगा टोलिन, और एन ओ टू जो कि नाइट्रो ग्रुप है ये कनेक्ट रहेगा तो हो जाएगा नाइट्रोबेंजीन, और एन एच टू रहेगा तो हो जाएगा एनिलीन। तो इनको तीनों को एक साथ आपको नोट करना है। अब नेक्स्ट चलते हैं। देखिए, बेंज़ीन के न्यूक्लियस से डायरेक्टली आपका ओ एच ग्रुप कनेक्ट रहेगा तो ये हो जाएगा फिनोल, और इनडायरेक्टली ये कनेक्ट होगा, जैसे इस तरह से ये सी एच टू से कनेक्ट है और सी एच टू बेंज़ीन से कनेक्ट है तो ये हो जाएगा बेंजाइल अल्कोहल। ध्यान रखना, डायरेक्टली कनेक्ट होगा तो हो जाएगा आपका फिनोल, इनडायरेक्टली कनेक्ट होगा तो हो जाएगा बेंजाइल अल्कोहल। देखिए, सी एच ओ आपका एल्डिहाइड ग्रुप है, ये डायरेक्टली कनेक्ट होगा तो हो जाएगा बेंजिल्डिहाइड, है ना, बेंज़ीन पे तो हो जाएगा बेंजिल्डिहाइड। सी डबल ओ एच जो कि आपका ओइक एसिड वाला ग्रुप है, ठीक है, तो ये हो जाएगा बेंजोइक एसिड, तो यहाँ से नेम हो जाएगा इसका बेंजोइक एसिड। सी एन जो कि आपका साइनो ग्रुप है, ये आपका कनेक्ट रहेगा डायरेक्टली कार्बन की साइड से तो हो जाएगा साइनोबेंजीन, और ये अगर नाइट्रोजन की साइड से कनेक्ट रहेगा तो हो जाएगा आइसोसाइनोबेंजीन, आइसोसाइनोबेंजीन। देखिए एन से रहेगा उल्टा हो जाएगा तो हो जाएगा आइसो लगा देंगे इसमें। अब देखिए, बेंज़ीन के न्यूक्लियस से डायरेक्टली N to C L connect रहेगा तो हो जाएगा बेंज़ीन डाइजोनियम क्लोराइड। ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है कंपाउंड, इस पर एग्जाम में काफ़ी रिएक्शन आ जाती हैं। तो इनको साइनाइड जो आपका है और आइसोसाइनाइड वाली रिएक्शन, ये जो कंपाउंड है इनको एक साथ याद करना है। और देखिए नेक्स्ट आप चलेंगे बेंज़ीन के न्यूक्लियस से सी एच टू के थ्रू अगर सी एल एटम कनेक्ट रहेगा तो हो जाएगा बेंजाइल क्लोराइड। नेक्स्ट आपका देखिए ये कंपाउंड भी आपके इंपॉर्टेंट हैं जो मैं आपको अभी बताने वाला हूं, क्योंकि ये नेम से मिल जाते हैं। आप देखोगे कि इसमें क्या होने वाला है अभी, जब आपको structure ही नहीं बताया तो ऑर्डर कैसे फाइंड करोगे।
तो देखिए आप देख रहे हैं बेंज़ीन में फर्स्ट पोजीशन पे OH है, सेकंड पे भी आपका OH है, तो हो जाएगा one comma two benzene diol. इसका सेकंड नेम है कैटेकॉल, ठीक है। अगर ये आपका फर्स्ट पोजीशन में OH रहेगा और थर्ड में रहेगा OH, तो क्या हो जाएगा one comma three benzene diol position के हिसाब से, और सेकंड नेम हो जाएगा रिसोर्सिनॉल। और ये वन टू थ्री फोर इस पोजीशन में रहेगा तो ये हो जाएगा one comma four benzene diol, और इसका सेकंड नेम है हाइड्रोक्विनॉन, ये है हाइड्रोक्विनॉन या फिर क्यूनॉल। अगर आप देखेंगे इस structure में फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ पोजीशन में आपका OH ग्रुप लग रहा है तो हो जाएगा one comma two comma three benzene triol, क्योंकि थ्री हाइड्रोक्सी ग्रुप हैं। सेकंड नेम हो जाएगा हाइड्रोक्सी क्विनॉल। अब बात करते हैं नेक्स्ट कंपाउंड आपका रहेगा वन टू थ्री पोजीशन में अगर आपका हाइड्रोक्सी जो कि OH ग्रुप है वो रहेगा तो हो जाएगा one comma two comma three benzene triol, और इसका जो सेकंड नेम हो जाएगा पायरोगैलोल। तो इस तरह से आपने इसको समझा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। I hope आपने इन structure को, इन नेम को नोट किया होगा। तो मिलते हैं फिर आपसे इसी के पार्ट नंबर सेकंड में।